दोस्तों, दी एडम्स फैमिली की सबसे इंटरेस्टिंग और मिस्टीरियस लड़की तो आपको याद ही होगी, जो बहुत ही जिद्दी, घमंडी और मतलबी है। उसे घंटा फर्क नहीं पड़ता, फिर चाहे कोई जिए या मरे, फिर चाहे कोई अपना हो या पराया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दी एडम्स फैमिली की इकलौती बेटी wednesday एडम्स की, जिसका नेचर और बिहेवियर किसी एलियन से कम नहीं है। इसी कारण ना ही कोई उसका दोस्त बनना चाहता है और ना ही कोई उसे अपना दोस्त बनाना चाहता है। इतनी कमियां होने के बावजूद ना चाहते हुए भी ये कैरेक्टर हमें बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। हम उसके डाई हार्ड फैन बन जाते हैं क्योंकि हम उससे अपनापन महसूस करते हैं। नेटफ्लिक्स ने इसी इंटरेस्टिंग और मिस्टीरियस कैरेक्टर पर एक सीरीज बनाई है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। Wednesday यह एक supernatural horror comedy series है जो कि दी एडम्स फैमिली की एक कैरेक्टर wednesday एडम्स पर बेस्ड है, या यूं कहा जाए यह एक स्पिन ऑफ है। इस सीरीज को बनाया है Alfred Gough and Miles Millar ने। यह सीरीज नेटफ्लिक्स पर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल है। इस सीरीज को शुरू करने से पहले आपको दी एडम्स फैमिली के बारे में पता होना चाहिए क्योंकि यह सीरीज इसी फैमिली की इकलौती बेटी पर बेस्ड है। इस फिक्शनल फैमिली को अमेरिकन कार्टूनिस्ट चार्ल्स एडम्स ने बनाया था, तो इसके बारे में अगर आपको शुरुआत में ही थोड़ी बहुत जानकारी हो तो देखने में और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं कि एडम्स फैमिली की बेटी wednesday एडम्स को उसकी हाई स्कूल से निकाल दिया जाता है क्योंकि वो उन लड़कों से भरे स्विमिंग पूल में पिरान्हा डाल देती है जो कि उसके भाई को टॉर्चर करते थे। वो पैदाइशी ही अजीब तरह से रहती है, किसी से कोई मतलब नहीं, जो मन में आया वो किया, फिर चाहे वो अच्छा हो या बुरा। इन्हीं सब हरकतों से तंग आकर उसके पेरेंट्स गोमेज और मोर्टिशिया एडम्स उसे जेरिको के नेवरमोर एकेडमी में डाल देते हैं। यह स्कूल सिर्फ उसके लिए बना था जो समाज में नहीं रह सकते थे, या यूं कहा जाए यह स्कूल स्पेशली म्यूटेंट्स के लिए ही बना था। इस सीरीज में इन्हें आउटकास्ट नाम दिया गया है। wednesday चूंकि बहुत ही ढीठ और इमोशनलेस पर्सनालिटी वाली थी, इसीलिए स्कूल में उसे एडजस्ट होने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। अपनी बेटी की जासूसी करने के लिए उसके पेरेंट्स the thing नाम के कटे हुए हाथ को भेजते हैं। इसके साथ ही एक और चीज़ थी जो उस पर नज़र रख रही थी, उस स्कूल की प्रिंसिपल मिस वीम्स। लेकिन wednesday जल्द ही इस बात का पता लगा लेती है कि उस पर कड़ी नज़र रखी जा रही है।
वो चाहे कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन भाग नहीं सकती। Wednesday के शहर में आते ही बहुत ही भयानक तरीके से हत्याएं होनी शुरू हो जाती हैं, जिसे देखकर तो यही लगता है कि यह हत्याएं किसी राक्षस या किसी वेयरवुल्फ ने की हैं। Wednesday को यह लगता था कि ये जो भी हत्याएं हो रही हैं वो उससे कहीं ना कहीं कनेक्टेड हैं, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली जब भी कोई हत्या होती थी तो वो वहीं कहीं आसपास में पाई जाती थी। इन मर्डर्स को इन्वेस्टिगेट कर रहे शेरिफ के साथ साथ सबका शक सीधा Wednesday पर ही जाता है, क्योंकि उसका व्यवहार ही कुछ ऐसा था कि उसका आसानी से कोई ना कोई दुश्मन बन सकता था। वो इस केस को खुद ही अकेले इन्वेस्टिगेट करती है। उसे पता चलता है कि इस शहर में जो भी कुछ बुरा हो रहा है उसका डायरेक्ट कनेक्शन उसके पूर्वजों से है, जिसकी कहानी एक जादूगर और आउटकास्ट की दुश्मनी से शुरू हुई थी, जिसमें उसके पेरेंट्स भी इन्वॉल्व हैं। इसी कारण उसके पिता को जेल हो जाती है। Wednesday को यह बात और भी ज़्यादा परेशानी में डाल देती है कि वेयरवुल्फ उसको छोड़कर उसके आसपास के सारे लोगों पर अटैक कर रहा है। इन्वेस्टिगेशन के दौरान उसे पता चलता है कि लोगों की हत्याएं करने वाला कोई वेयरवुल्फ नहीं बल्कि एक हाइड है। यह एक मिस्टीरियस प्रजाति है जो कि बहुत ही खतरनाक होती है। ये अपने शिकार को इस तरह से नोच खाते हैं कि उनका कोई नामो निशान ही ना मिले। लेकिन ये सिर्फ दो ही केस में अटैक करते हैं, या तो उन्हें कोई खतरा महसूस हो या फिर उन्हें कोई कंट्रोल करके उनसे अटैक करवाए, बिल्कुल एक पपेट की तरह। साथ ही Wednesday को यह भी पता चलता है कि हाइड सालों पहले ही विलुप्त हो चुके हैं, तो आखिर वो कौन है जो इन हाइड को जगाकर उससे कंट्रोल कर रहा है और लोगों की हत्याएं करवा रहा है। यहाँ एक बात और गौर करने वाली है कि जितनी भी हत्याएं होती हैं वो नेवरमोर स्कूल के स्टूडेंट्स की ही होती हैं। यानी एक बात तो साफ हो चुकी थी कि आउटकास्ट का सबसे बड़ा दुश्मन अभी जिंदा है। इस मामले में Wednesday कभी स्केच बनाने वाले दोस्त को ब्लेम करती है तो कभी स्कूल की प्रिंसिपल को, कभी अपने पेरेंट्स को ब्लेम करती है तो कभी अपनी थेरेपिस्ट को। लेकिन इन सबके बीच उस इंसान पर उसका ध्यान ही नहीं जाता है जो कि हमेशा उसके आसपास ही रहता है। लेकिन धीरे धीरे जब ये सारे इंसिडेंट्स एक दूसरे से कनेक्ट होने लगते हैं तब जाकर हमें काफ़ी सेटिस्फैक्शन मिलता है। Wednesday के पास एक सुपर पावर थी, वो किसी भी चीज़ को छूकर उसके पास्ट और फ्यूचर के इंसिडेंट को देख सकती थी। तो अपनी इन पावर्स की मदद से वो कैसे इस स्पाइडर वेब केस को सॉल्व करती है, इस इंटरेस्टिंग और मिस्टीरियस जर्नी को जानने के लिए आपको यह सीरीज ज़रूर देखनी चाहिए। वैसे अगर ध्यान से देखा जाए तो कहानी कुछ हद तक तो प्रेडिक्टेबल है। हालांकि यह सीरीज एक ऐसे पॉइंट पर आकर खत्म हुई है कि इसका दूसरा सीजन भी आएगा जिसकी अनाउंसमेंट हो चुकी है, क्योंकि अब भी ऐसे बहुत से सवाल हैं जिनका जवाब मिलना बाकी है। Wednesday के रोल में जेना मेरी ऑर्टेगा ने जान डाल दी है। यह रोल उनके ऊपर पूरी तरह से सूट करता है। यह सीरीज अपनी डार्क कॉमेडी के कारण सोशल मीडिया पर काफी फेमस हो गई है।
नेटफ्लिक्स पर किसी भी टीवी सीरीज के लिए एक हफ्ते में देखे गए सबसे ज्यादा व्यूज के मामले में यह सीरीज स्ट्रेंजर थिंग्स से भी आगे निकल गई है। इतना ही नहीं, Wednesday Addams का डांस वीडियो भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसे एक्ट्रेस ने खुद ही कोरियोग्राफ किया है। यह सब छोटी छोटी चीजें इस सीरीज के एक्साइटमेंट लेवल को और भी ज्यादा बढ़ा देती हैं। इस सीरीज को लेकर लोग दो पार्ट में डिवाइड हो चुके हैं। यह किसी को पसंद आ रही है तो किसी को नहीं आ रही है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि इसे इग्नोर कर दिया जाए। बेशक यह एक बेहतरीन सीरीज है जो आपको बहुत एंटरटेन करेगी, तो इसे एक बार जरूर देखिएगा। तो अगर आपने इस सीरीज को देख लिया है तो उसका एक्सपीरियंस हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिएगा।
और अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे like, comment, share and channel को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम।